Hello Dosto, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। दोस्तों, जो आज का टॉपिक है वो हर दिन के टॉपिक से बिल्कुल अलग है। आज के इस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे ऐसी कौन सी SOFTSKILLS होती हैं जो कि एक टेकी के पास होनी चाहिए, क्योंकि देखिए जिस प्रकार से बाकी स्किल्स रिक्वायर्ड हैं, हार्ड स्किल्स रिक्वायर्ड हैं, जैसे आपकी कोडिंग स्किल्स है, ठीक है, आपकी जो काम करने की स्किल्स है, उनके अलावा जो है SOFTSKILLS जो होती हैं उनके उनका भी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये SOFTSKILLS आपके पास हैं तो उनके बेसिस पे जो है बहुत सारी चीज़ें अचीव की जा सकती हैं। अधिकतर लोग SOFTSKILLS के बारे में अगर मैं बात करूँ तो उनको केवल कम्युनिकेशन स्किल पता है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी SOFTSKILLS होती हैं। तो मैं आज कुछ ऐसे TOP SOFTSKILLS बताने जाऊंगा जो अगर आप अपने अंदर डेवलप कर लेते हैं या आपके पास हैं तो आप जो है अपने करियर में बहुत आगे बढ़ सकते हैं। तो बने रहिएगा, शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने आठ TOP SOFTSKILLS दी हैं जो कि एक टेकी के पास या कोई भी एक बंदा जो कि अपनी कंपनी को ज्वाइन किया है तो उनके पास ये SOFTSKILLS होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर ये SOFTSKILLS हैं उनके पास, आठों SOFTSKILLS हैं तो और साथ में जो अपना काम करते हैं उन दोनों को मिला के अगर वो काम करें तो अपना जो करियर में अचीव करना चाहते हैं वो बड़ी आसानी से अचीव कर सकते हैं। तो सबसे पहली जो SOFTSKILL है वो है Communication skills या फिर Interpersonal Skill. तो ये जो SOFTSKILL है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाती है कि Communication skills देखिए जिस हिसाब से आप अपने करियर में ग्रो करते हैं, आप धीरे धीरे जो है अलग अलग टीम मेंबर से बात करेंगे, अलग अलग क्लाइंट्स से बात करेंगे, फिर जैसे ही अपने करियर में ग्रो करेंगे तो आपको और बड़ी बड़ी पोजीशंस दी जाएंगी, तो उन पोजीशंस में जाके जो है आपको बड़े बड़े टीम मेंबर या अपने कंपनी के सीईओ या फिर डायरेक्टर लेवल के लोगों से बात करनी होगी। तो इसके लिए जो है आपका आपके पास जो है Communication skills का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास अभी Communication skills नहीं है तो उसके ऊपर काम करना शुरू कीजिए और अपनी Communication skills अच्छी बनाइए। ये सबसे पहली SOFTSKILL है दोस्तों। दूसरी जो SOFTSKILL है वो है इमोशनल इंटेलिजेंस। अब इमोशनल इंटेलिजेंस का क्या काम होता है, कई बार ना कंपनी में ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि पर्सन जो है इमोशनली टूट जाता है और वो अपने काम पे फोकस नहीं कर पाता है। तो ऐसे समय पे इमोशनल इंटेलिजेंस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक पर्सन के अंदर अगर इमोशनल इंटेलिजेंस है तो अपने इमोशंस को जो है काबू में रख सकता है और काम कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए आपका कंपनी में कोई चहेता है, ठीक है, जिसको आप बहुत ज़्यादा जो है चहेता मानते हैं और साथ में जो है आपका फ्रेंड है या आप काम करते हैं तो काम करते हैं उसके साथ, लेकिन जब मान लीजिए आप अप्रेजल कर रहे हैं और आप अप्रेजल में जो है यहाँ पे आपको इमोशनल इंटेलिजेंस दिखाना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास अप्रेजल के लिए दूसरे टीममेट का भी वो है डेटा है और साथ में जो है आपके फ्रेंड का भी है, जिसके साथ आप बहुत ज़्यादा लगाव रखते हैं। तो ऐसे समय पे जो है आपको अपने इमोशंस को साइडलाइन करना पड़ता है और फिर उसके बाद जो है प्रैक्टिकल बेसिस पे डिसीजन लेने पड़ते हैं। तो इसलिए जो है इमोशनल इंटेलिजेंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तीसरा है ability to work under pressure. अब देखिए ये आजकल के ज़माने में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखने लगा है। पहले भी था लेकिन पहले इतना नहीं था, क्योंकि जो काम का प्रेशर था इतना ज़्यादा नहीं था दोस्तों। आजकल जो है काम का प्रेशर बहुत ज़्यादा है, लोगों की जॉब जो है बहुत ही ज़्यादा जो है जा भी रही है और लोग छोड़ भी रहे हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप अपने आप को उस अंडर प्रेशर जब काम होता है उसमें अगर आप लोग ढाल लें तो उससे अच्छी कोई चीज़ है नहीं, क्योंकि आपके पास जो है काम के ऊपर काम आता चला जाएगा। फिर उसके बाद अगर आप उस चीज़ को संभाल नहीं पाएंगे तो या तो आप मेंटली तौर पे टूट जाएंगे या तो आप जो है बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे। तो आपको जो है अपने आप को शांत रख के और अंडर प्रेशर काम करना सीखना होगा। अगर नहीं आप कर पाते हैं तो इस चीज़ को डेवलप कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। अगला है Desire to learn. अब Desire to learn में ये आ जाता है क्योंकि देखिए आजकल का जो ज़माना है वो चीज़ें जो है बहुत ही ज़्यादा बदल रही हैं, टेक्नोलॉजी जो है हर दिन के हिसाब से बदली ही जा रही हैं। तो आप लोगों को टाइम के साथ जो है नई नई चीज़ें सीखनी पड़ेंगी। ऐसा नहीं कि पुरानी चीज़ें जो चल रही थी हम पुरानी चीज़ों को ही कंटिन्यू रखेंगे और नई नई सीखेंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। क्योंकि देखिए समय के साथ साथ जो है टेक्नोलॉजी बदल रही है, चीज़ें बदल रही है, लोगों का काम करने का तरीका बदल रहा है। तो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सीखना है। जितना ज़्यादा आप नई नई चीज़ें सीखेंगे उतना ज़्यादा आप अपने करियर में आगे बढ़ेंगे। फिर अगला आता है Positive attitude. Positive attitude किसी भी काम में ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आपके पास Positive attitude नहीं होगा तब तक जो है आप काम को उस तरह से नहीं कर पाएंगे। तो Positive attitude आपके पास होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। अगला आता है टीम वर्क। टीम वर्क हर एक काम में, चाहे आप किसी भी फील्ड में चले जाएं, टीम वर्क सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है और रखेगा, क्योंकि इंडिविजुअली कभी भी काम नहीं हुआ है दोस्तों। आपको हमेशा जो है काम टीम के साथ ही करना पड़ता है। कई बार आपको काम डेलीगेट भी करना पड़ता है और उनके साथ मिलकर काम करना पड़ता है। तो टीम वर्क अगर आपके अंदर नहीं है, आप इंडिविजुअल काम करना पसंद करते हैं, तो ये क्वालिटी जरूर अपने अंदर डेवलप करें, जिससे जो है आपको सफलता मिलने में देरी नहीं लगेगी। अगला आता है strong work ethics. Strong work ethics का मतलब जो है कि आपके अंदर जो काम करने का जो एथिक्स है वो आपके अंदर काफ़ी स्ट्रांग है। आप जो है अपने टाइम को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करते हैं और साथ में जो है जो आपने काम लिया उसको आप पूरी तरह से करके समय पे दे देते हैं, ठीक है। आपका काम करने का एथिक्स बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, अगर नहीं है तो ये काम करने का एथिक्स जो है अपने अंदर बनाएं। और जो लोग स्ट्रांग वर्क एथिक्स फॉलो करते हैं वो लोग टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, प्रोक्रेस्टिनेट नहीं करते हैं और अपने काम को जो है ज़्यादा तवज्जो देते हैं, ठीक है। तो ये अगर आपके अंदर नहीं है तो इसको आप लोग डेवलप करिए।
आखिरी में आता है Time management. Time management भी एक प्रकार का इंपॉर्टेंट SOFTSKILL है दोस्तों, जो आप लोगों को डेवलप करना चाहिए, क्योंकि उसी हिसाब से जो है आपके पास जो दिन में नौ घंटे होते हैं उसको आप यूटिलाइज कर पाते हैं और उसको यूटिलाइज करने के साथ अपना काम आप समय पे पूरा करते हैं, ठीक है। तो Time management भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो ये थी कुछ पांच SOFTSKILLS जो आप लोगों के पास होनी चाहिए जो आप काम करते हैं उसके अलावा। अगर नहीं है तो प्लीज़ डेवलप कीजिए, सीखिए। सीखने का कोई समय नहीं होता है और डेवलप करने का कोई समय नहीं होता है। तो इन सारी आठ SOFTSKILLS को जो है डेवलप कीजिए अपने अंदर, क्योंकि अगर आपको अपना करियर अच्छा बनाना है तो अगर ये आठों SOFTSKILL आपके पास हैं तो आपको करियर में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं ऐसे ही नए नए कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा दोस्तों। और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको लोगों को आज का वीडियो कैसा लगा है, और अगर कुछ ही और टॉपिक पे मुझे वीडियो बनाने हैं तो उसको भी आप लोग लिख के बता सकते हैं, तो मैं उसके ऊपर भी जो है वीडियो बनाऊंगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद दोस्तों।